हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मकर संक्रांति पर निबंध, जिसमें कि हम मकर संक्रांति पर 10 पंक्तियों का निबंध लिखना सीखेंगे। तो चलिए बिना वक्त गवाए हम इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। नंबर एक, मकर संक्रांति हिंदू धर्म के लोगों द्वारा मनाए जाने वाला त्यौहार है। नंबर दो, भारतीय महीनों में यह त्यौहार पौष महीने में आता है। नंबर तीन, मकर संक्रांति हिंदू धर्म में बहुत बड़ा दिवस माना जाता है। नंबर चार, मकर संक्रांति का त्यौहार देश के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग तरीके से मनाया जाता है। नंबर पाँच, यह हर साल चौदह जनवरी को मनाया जाता है। नंबर छः, अन्य त्योहारों की तरह इस त्यौहार पर भी मिठाई बनाने का विशेष महत्व है और उन मिठाई में गुड़ और तिल के लड्डू विशेष होते हैं। नंबर सात, मकर संक्रांति के त्यौहार के दिन बहुत सी जगह पर पतंगों का खेल भी खेला जाता है। नंबर आठ, मकर संक्रांति के दिन प्राचीन मान्यता के अनुसार पवित्र नदियों में लोग स्नान करते हैं। नंबर नौ, मकर संक्रांति मुख्यतः आनंद, खुशी और आपसी मेलजोल बनाने का त्यौहार है। नंबर दस, इस दिन लोग स्नान आदि करके दान पुण्य भी करते हैं। तो बच्चों, ये था मकर संक्रांति पर दस पंक्तियों का निबंध। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।